हेलो गाइस, मेरा नाम है HIMANSHU और आप देख रहे हैं WRESTLEALERT. सो जैसा कि आप सब जानते ही हैं, WWE में कुछ ऐसे फ्यूड रहते हैं जिसमें फैंस का इंटरेस्ट काफी ज्यादा रहता है, बट WWE उसे सही तरह से एंड नहीं करती है, या कहा जाए दोनों के बीच एक अनफिनिश्ड बिजनेस रहता है। और गाइस आज की इस वीडियो में ऐसे ही पांच फ्यूड के बारे में बात करने वाला हूं जिसे WWE ने एक तरह से अधूरा छोड़ दिया, बट वो हमें आने वाले टाइम में जरूर से देखने को मिलने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत कर लेते हैं नंबर फाइव से। तो नंबर फाइव पर मैंने सबसे रिसेंट फ्यूड ही रखी है जो कि है Roman Reigns and the Fiend की फ्यूड। तो आप सब जानते ही RomanReigns का रिटर्न हमें समर स्लैम में देखने को मिला था, जहां पर फिंड ने यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीती थी एंड RomanReigns ने उन पर अटैक किया था। और उसके नेक्स्ट पे भी जो कि था पेबैक, वहां पर फिंड के हाथों से जा चुकी थी universal championship and Roman Reigns के पास आ चुकी थी यूनिवर्सल चैंपियनशिप। वो बात अलग है कि RomanReigns ने फिंड को नहीं बल्कि ब्रॉन स्ट्रोमैन को पिन किया था ट्रिपल थ्रेट मैच में। और उसके बाद कई सारे Smackdown के एपिसोड में ब्रे वाइट ने अपनी फायरफ्लाई फन हाउस में ये टीज किया था कि उन्हें वापस चाहिए अपनी यूनिवर्सल चैंपियनशिप, बट इनके बीच हमें फ्यूड स्टार्ट होते हुए नहीं दिखी और फिंड चले गए रॉ में और RomanReigns स्टिल SmackDown में ये, यानी कि इन दोनों की फ्यूड एक तरह से पूरी नहीं हो पाई है। बट हाँ, ये बात तो लगभग कंफर्म है कि आने वाले टाइम में जब भी दोनों एक ब्रांड में आते हैं या फिर रॉ अवेलेबल नहीं हो पाते RomanReigns के लिए रेसलमेनिया थर्टी सेवन में, then वहां पर फिंड RomanReigns के साथ मैच कर सकते हैं यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए। यानी कि आप सब मानकर चल सकते हो कि इन दोनों की अधूरी फ्यूड आप सबको जरूर से पूरी होते हुए दिखने वाली है। इसके अलावा बात की जाए नंबर फोर पर मैंने किस फ्यूड का रखा है, then guys वो है the Viper Randy Orton and Rated R superstar Edge की फ्यूड। तो आप सब जानते ही है इस वायरस वाले टाइम में इस फ्यूड ने हमें काफी ज्यादा एंटरटेन किया, जहां पर रेसलमेनिया थर्टी सिक्स में एज ने हरा दिया रैंडी ऑर्टन को। वहीं इनके बीच जब हमें बैकलैश के पेपर व्यू में ग्रेटेस्ट रेसलिंग मैच एवर देखने को मिला, then वहां पर रैंडी ऑर्टन ने चीटिंग के सहारे हरा दिया एज को। तो WWE के ये प्लान्स थे कि इनका हमें पार्ट थ्री देखने को मिलने वाला समर स्लैम में, बट अनफॉर्चुनेटली एज हो चुके थे इंजर्ड, यानी कि उन्हें लगभग इस ईयर के लिए तो उन्हें WWE से बाहर रहना ही पड़ेगा रिकवर करने के लिए। बट आप सबको पता ही है WWE के ये प्लान्स है कि नेक्स्ट ईयर के रेसलमेनिया जो कि है रेसलमेनिया थर्टी सेवन, वहां पर WWE इनका थर्ड मैच करवाने वाली है एंड फाइनली डिसाइड होगा कि रैंडी ऑर्टन एंड एज में से कौन है बेस्ट, यानी कि इनकी अनफिनिश्ड फ्यूड हमें जरूर से काफी जल्द पूरी होते हुए दिखने वाली है। इसके अलावा बात की जाए नंबर थ्री पर मैंने किस फ्यूड को रखा है, then guys ये है वुमेन्स डिवीजन से एंड ये किसी और का नहीं, ये है baddest woman on the planet Ronda Rousey and Becky Lynch की फ्यूड। तो आप सब जानते ही Becky Lynch and Ronda Rousey की फ्यूड सर्वाइवर सीरीज ट्वेंटी एटीन से स्टार्ट हो गई थी एंड उनका मैच भी हमें वहां पर देखने को मिलने वाला था, बट बैकी लिंच हो गई थी इंजर्ड, जिसकी वजह से वो मैच हमें देखने को नहीं मिल पाया। बट WWE ने यह प्लान बना लिया था कि वो उस मैच को करवाने वाली है नेक्स्ट ईयर के रेसलमेनिया में, और बैकी लिंच ने रॉयल रंबल जीतकर चैलेंज कर दिया रोंडा राउजी को, बट उसमें WWE ने शार्लेट फ्लेयर को भी ऐड कर दिया जो कि बहुत लोगों को पसंद नहीं आया। और इनके बीच जब हमें ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिला, then वहां पर बैकी लिंच ने रोंडा राउजी को पिन कर जीत लिया उस मैच को, बट वो क्लियर विक्ट्री नहीं थी, वहां पर वो रेफरी की मिस्टेक थी एंड स्टिल वो एक रोल अप पिन था। बट उसके बाद हमें इन दोनों के बीच कुछ भी देखने को नहीं मिल पाया क्योंकि रोंडा राउजी ने WWE से ले लिया ब्रेक। और हाल फिलहाल में रोंडा राउजी ने कई बार शॉट्स भी लिए बैकी लिंच पर। और अगर आप इस चैनल से जुड़े हुए then मैंने आप सबको बताया था कि WWE के नेक्स्ट ईयर के रेसलमेनिया में Ronda Rousey and Becky Lynch के बीच मैच करवाने के प्लान है। वेल ये सुनने में तो अभी इंपॉसिबल सा लग रहा है, बट वहां पर अगर WWE इस मैच को नहीं भी करवा पाती है then आप सब मानकर चल सकते हो कि आने वाले टाइम में आप सबको डेफिनेटली से Ronda Rousey and Becky Lynch के बीच फ्यूड देखने को मिलने वाली है और इनके बीच जो अनफिनिश्ड बिजनेस है वो जरूर से हमें पूरा होते हुए दिखने वाला है। इसके अलावा बात की जाए नंबर टू पर मैंने कौन सी फ्यूड को रखा है, then इस फ्यूड के लिए मैं भी काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ, तो ये है Brock Lesnar and Dominik Mysterio की फ्यूड। तो आप सब जानते ही जब हमें Brock Lesnar and Rey Mysterio की फ्यूड देखने को मिल रही थी then वहां पर ब्रॉक लेसनर ने काफी बुरी तरह से अटैक किया था डोमिनिक पर और सर्वाइवर सीरीज के पेपर व्यू में डोमिनिक ने ब्रॉक लेसनर पर अटैक कर कर हेल्प भी करने की कोशिश की अपने फादर पर, बट वो अनसक्सेसफुल रहे और उस वक्त वो रेसल नहीं करते थे। बट अब मुझे ज्यादा बताने की जरूरत है नहीं कि वो अब कितने कमाल कमाल के मैचेस दे रहे हैं, या कहा जाए उन्हें देखकर नहीं लगता कि उन्होंने अपना इन रिंग डेब्यू बस लगभग तीन महीने पहले किया है। और उस वक्त हम सब विश करते थे काश डोमिनिक भी एक मैच कर पाते ब्रॉक लेसनर के साथ, बट उस वक्त वो देखने में थोड़ा इम्पॉसिबल सा लग रहा था। लेकिन अब अगर WWE इन दोनों के बीच फ्यूड करवाती then आप सब सोच सकते हो कि यहाँ पर हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। अब इन दोनों के बीच अनफिनिश्ड बिजनेस तो जरूर से, बट इसके चांसेस थोड़े कम लगते हैं कि WWE इस फ्यूड को फिर से ओपन करने वाली है। बट हाँ, हमेशा इसके चांसेस रहेंगे कि WWE ये फ्यूड कभी भी करवा सकती है एंड जब पूरी मिस्टीरियो फैमिली SmackDown पर है तो हो सकता है ये फ्यूड हमें SmackDown में ही देखने को मिले। इसके अलावा बात की जाए नंबर वन पर मैंने कौन सी फ्यूड को रखा है, then guys वो है रोमन रेंस एंड गोल्डबर्ग की फ्यूड। तो आप सब जानते हैं जब गोल्डबर्ग ने यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीती थी then उसके नेक्स्ट SmackDown में ही RomanReigns ने चैलेंज कर दिया था गोल्डबर्ग को यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए और इन दोनों का मैच ऑफिशियल हो गया था रेसलमेनिया छत्तीस में। बट इस वायरस वाली सिचुएशन की वजह से RomanReigns ने अपने आप को इस मैच से बाहर निकाल लिया और ये मैच हमें देखने को नहीं मिल पाया। लेकिन स्टिल WWE के इस मैच को करवाने के प्लान है एंड रिसेंटली हमें Goldberg as a virtual audience के रूप में देखने को मिले थे थंडर डोम में, जहां पर वो Roman Reigns and Braun Strowman की मैच को एंजॉय कर रहे थे। यानी कि आप सब मानकर चल सकते हो कि ये मैच आप सबको बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है एंड चांसेस काफी ज्यादा है कि ये आप सबको नेक्स्ट ईयर भी देखने को मिल सकता है, जहां पर वो मैच एक चैंपियनशिप के लिए भी हो सकता है या फिर एक नॉर्मल मैच। तो गाइस यही थे वो ऐसे पांच रिसेंट के फ्यूड जो कि पूरे नहीं हो पाए एंड ये आप सबको काफी जल्द पूरे होते हुए दिखने वाले। लेकिन गाइज आप सब मुझे ये कमेंट करके जरूर से बताना कि आप इनमें से किस फ्यूड को फिर से देखने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है। इसके अलावा अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में।